आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे और अभी जस्ट काम फिनीश हुआ है घर का कपड़े वगेरा दुल गए है और जस्ट नहा के आए हूँ थोड़ा सा टच अप किया है मैंने अभी और फोड़ा सा डिफरेंट सा हेस्टाइल भी बनाया है जिस तरीके से मैं घर पे ब अच्छा कभी कवी कॉलेज भी बना के जाया करती थी काफी अछा लगता है अब शादी हो जाती है इसका मदलब जा थोड़ी अब बना रहे हैं तो चलते हैं किचीन में देखते हैं क्या कर रहे है हाँ जी क्या कर रहे हैं वेलकुम बेख तो आज ना मैं बना रहा हूं टिक्की अपनी वाइप की फर्माइस ते क्योंकि कंचन को कही दिन से टिक्की खाने का मन कर रहा था तो मैंने सोचा चलो घर पर ही बनाते हैं क्योंकि लॉक्डाउन वैसे तो खुल चुका है लेकिन अभी मार्कीट उस टाइप से नहीं खुली है कुछ कंडिसांस हैं जो कुछी सोप खुली है तो अभी नहीं खुला है अब इस अब और भी ये पक्टीटों को ग्रेट कर रहे हैं क्योंकि मैश करने से न प्रॷ्ट है इस वजे से ग्रेटूं करना ज्यादा व्यट्र रहता है मैश की जो प्रचल ते टिक्की बिल्कुल भी थीनिंई वनती है को कि अब बेस में हम अरा रोट मिक्स कर रहे हैं आलू में कितनी कॉंटिटी में अभी ऐसी चेक कर लेंगे ना एक मिन अभी फोल्ड करो कि में भी ज्यादा हो गया है ज्यादा ने असको करो बाइंड करो इसे अच्छ से ज्यादा मत करा लेना इसमें कर रहा हो अरं मैं है कैही बार ऐसा होता है कि मैं कुछ बनाने लगता हूं और वो कि मैं क्या करणा दूपर रहा about इसमें मीडियम साइज के 12 कम से कम प्टैटोज हमने बॉयल करें और बॉयल करने के बाद 2-3 घंटे के लिए फ्रीज में रख दिये थे फ्रीजर में नहीं और फ्रीज में रखे थे ना Abeena हमारे पास टिक्की वाला तuwa तो है नहीं तो हम रोटी वाले तवे पे इवनाएंगे अब तवा ले क्या हो तुम ।ुम ले क्या हो ना चाहreiben देता में किया है इस दृट मीक१ा और अक्षी करना है तो थे कमें अलुका है निविछेक सब्सक्राइब कलो से आफ दाफी हो गिया है अभी बना लेते हैं खटी मीथी हमनी की चट्नी आप अभ होली वाले व्लॉग में अधाइबला ऒना ना बता दिया थह आज के व्लॉग में आपको हम्हय की चट्नी पहां की कैसे बनती है अभी बना लेते पके एंक तैसं від में च hetک के सारे मिक्स कर दूँ और यह बहुत ही ईजी रेसिपी है और बहुत टेस्टी बनती है हम इसे स्टोर करके कम से कम टू मंस के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं और इतना अच्छा टेस्ट होता है ना इसका क्या ही बताऊं 200 ग्रैम मैं इसमें चीनी हैट कर रही हूं को अर्णा आप इसे कोई भी स्नक्स पेड डालकर खाऊ और यपी टेस्ट होता है ना किसका मेरे गहने से ज़रूर अपने घर में स्कॉत हैं इतनी टेस्टी लगति हैं बहुत ज़्यादा समोसे साथ It is gotta be message के साथ और भी दूग्ना टेस्ट हो जाएगा इसका मैं इसमें आड़ कर रही हूं आदा चमच के करी में काला नमक मुझे नमक थोड़ा सा कम लगा थोड़ा सा मैंने और आइड कर दिया है अपने टेस्ट के एड़ रेड़ कलर जिसे की और अच्छा कलर आएगा इसमें चटनी हमारी हो गई है रेड़ी मैंने इसकी ज्यादा थिक नहीं रखी है क्योंकि टिक्की पर ज्यादा थिक इसकी अच्छी भी नहीं लगेगा और अब मैं इसे चाल लेती हूं एक कंटेनर में तुम इधर आओ मैं हैद करता हो थोड़ी थोड़ी डालगो यह मैं चलाओ यह तुम चलाओ तुम डालो हम चलाओ कि है यह वाली चथनी का प्रोसेशना बहुत अच्छा बहुत अच्छी चथनी ब Luther करना और शवर के उपर तो यह कुछ ज्यादा ही टेश्टी लन्टी अब टगी के ऊपर कर देखते हैं कैसी लगती है लेकिन दाइवले के ऊपर तो रियल में बहुत ज्यादा टेश्टी लगती है यह हमने मटर वाले चोले पहले से बॉयल कर लिये हैं क्यूंकि टिक्की का टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा युसे की क्या एक हम घर पे फोल बना रहे हैं और यह धर रहे है जोगान गौर्टल टिक्ट्र पह Jang स्टमेश टेफ्टी क॥र आप committees हों कैसा बनता हैं हा क्योंकि दर से कर दести में टिकक्रथे कि यह हमें जैसी शेप में गाएंगि तो अच्छी लगती हैं लोगडाउन में एक बात तो है ज्यादा तर लोगों को ना सैब बना दिया है लोगडाउन ने सभी अपने घर पे कुछ से कुछ कुछ से को ट्राइ कर के देख रहा है क्योंकि मार्कित में कुछ नहीं मिल रहा है और यह चीज़ ऐसी होती है कि इन चीजो के बगर रहा भी नहीं जाता है हम कुछ ही दिन तर रोटी सब्सक्राइज खा के रह सकते हैं लेकिन फाइनलि हमें इन जीजों कि इतनी गंदी लग यह न हमें पता है कि यह हैल्थ के लिए ठीक नहीं होती ही फिर भी हमें नॉर्मल चीजों से ज्यादा इस टाइप की चीज अच्छी लगती है कितने क्रियेटिव हो रहे हैं यह कुकी कटर बिल्कु पॉफेक्ट गर में बन गया है अब यह आपको मैं टिक्की की सेप दिखाता हूं कैसी आई है यह देखिए यह प्रोपर सेप आई है टिक्की की एक तम ज्यादा ठीक नहीं लग रही है कि काम करेंगे ना जब यह हो जाएगी थोड़ी प्राउन तो इसको थोड़ा प्रेस करके तुबारा से फ्राइ कर लेंगे और उसी उसी साब से प्रोपर हीट लगती रहेगी एक और बना कि फट्टा फट्से टालेगे कि कि क्रिस्पी इंडर करेंगे और उसके बाद दुबारा से हैं अ Forsch पुआ में करेंगे बीनाद है हाफ मतलब हाफ प्रिसपी अंदर से क्रिस्पी होनी पाई गी तो युन धुबारा से प्रेस करने के बाद अच्छे से जो अंदर तक इसमें हीट Forester ऑफ जिए से लगे बादर इन लोग को भूख लग रही थी तो मैंने दो तीन टिक की पहले से रेडी करके उनको भीजबा दी किचिन में खड़ा होना बहुत बड़ा टास्क है और जो लेडी जे ये काम करती है ना डेली वाओ सेल्यूट है उन सभी को इतनी गर्मी में किचिन में खड़े होना बड़ा काम होता है रेली में और तीनो टाइम का खाना बनाना और भी बागे डिसे बनाना और लोग डाउन में तो लेडी जों को वैसे भी काम बढ़ा हुआ होगा सभी क्योंकि नाइने डिसे की फर्माई सारी है घर पे सभी लोग है जैसे हमें लगे हुए ना काफी कि इन से कुछ बात ऐसी हो गई थी थोड़ा सा जगड़ा हो गया था तो पता है क्या गयते हैं काम होता है कि चिन में नहीं काम होता है पहुचादा होता है और सबसे बड़ा टास्क तो यह होता है कि इतनी गर्मी में खड़े होना गर्मी लग रही होती है उपर से गैस चल बस बनाने पे लगे हुए थे बाइकि अब लेकिन खा ली है और अभी ममारा मन नी कर रहा है बिलकुल भषी कर्मी की वज़े से तो फुड़ा ओईली है तो इस वज़े से और जब काम करते ना किचिन में तो बहुत सर में चड़ जाता फिर मन नी करता खाने का सब्सक्राव दक्ट गा तोर्थी और अबहु पिंगी है था नीचे वाले सस्ट आुक्ड देखर कीचिन है अबहुतो दुम्हें कहाना है क्या किक्की है जाँ कुल अबहुतो अबहुतो बनने तो दो अबहुतो सिक्री कुहका है कि आप टेक्की जब शाधी वगयर बढ़िग चाहिं ना मेर को एल एक रहता है क्रिष्पी टिक्की और उस सिर्फ नमक डाल के मैर को खाना पसंदर बढ़ं यह इसाँ सॉस भगयराए चितनी वगयरा तिक्की बहुत कम अच्छी लगती एक दो टिक्की बची हुई है वो तो तेस्ट तो करेंगे क्योंकि अब ही तेस्ट का भी नहीं बता है कि यह वैसे नीचे तो लोगो ने बता ही है उसमें अभी एक बची हुई है वो तवे पे वो देख लेते हैं तुमारी वोई बनानी है सेम वैसी वाली है तो मेर को नी बना है ऐसी वाला है देखो गाइस मुझे ठोड़के किचिन मेही ही और खुद पहले से पहले ही अपने लिए रेडी करके ले आई और मुझे मही पर छोड़के आगा है मैं भी बना के अभी लेग कि आ हूँ और देखो मेरे वाली ऐसी है देखो, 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 फिनिस भी कर दिया जब तक मैं अपनी लेकर आई हूँ तो फाइनली हमारा नंबर भी आगिया खाने के लिए देखो फिनिस कर दिया और पूछ यह कि आपी खाले जिए अप मेरी खाले जिए मैंने अभी खाई नी है और भी रेडी करके ले क्या हूँ वैसे बहुत टेस्टी बनी है बल्कुल मस्त वाली बनी है तो गाइस मैं भी ख 2 ताहिए। के बहुत लगता है peer 5 लॆशारव मार्किट अभाली है ताअ मार्किट में हाई है बफ deport टाहिए। और अडर्मी भी होई है तो मत कीजिए। की बहुत जायदा थाइम लगता है byNai, तो इक अब घरू जरूर ट्राय करना तो, है लिदी ==== लाकि जरूर की जरूर यह देखा ने बनाना आपने देखा टिकी बनाना कोई बहुत जादा तफ काम नहीं है बहुत इजी है जादा चीजों की जरूरत जरूरत सिर्फ चटनी में ठोड़ी प्रोबलम माति है क्योंकि चटनी बनाने लगा है वर बस एक कमी रहे गे ग्रीन वाली चटनी नहीं चलो खाने दोगी मजह था खौओ बस अब ही मैं फ्रीयों के बैठी हूं और दुफैर में तो हम चार बजे फ्री हुए थे और ठक गए थे बहुत बुरी तरह से लगे लगे, लगे लगे चार बजे किचिन से फ्री हुए थे ए।पर उसके भाद हम नीचे जा अके सो गए थे, और भूत अच्छी नीन था हुआ धकने के बाद तो मैं आई ही नीन, अच्छी आदी अर अभी भी पता क्या कर रहे हैं , क्या बना होग इसका यह बना रहे और ब्लैक मेरा ओल्टाइम फेवरेट कलर है, मुझे बहुत पसंद है ब्लैक कलर, और मोसली मैने देखा है लड़कियों को पसंद होता है ब्लैक कलर, अब मेरे को सबका तो मालूम नहीं, लेकिन मेरी दोस्तों, तो ज्यादा पिंक पसंद होता है, ब्लैक किसने बोला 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 है, ब्ल वो तुम्हारे लिए लीडिए टुम्हारे लिए लेक्या थे थे निचसे रहे रखके हैंन् देखो केसी हा देखे लेख्या देख्या थे मैं नाइ नहीं नहीं कि अच्छिवर कह अबए झायी थे टुम्हारे देख्यां। खराब होई है तो चेंज कर लो इनको अब पापा लोगडाउन में इनको टूंधान के लेके आया है मैं ना कुछ खाने के लिए बना रहा हूँ ये पराथे पीछे रख लो मुझे ने इसी टाइप की चपले अची लगती हैं अची बना में स्टाइप की पहनी है अधलब कॉलिज टाइम से पिछले सात अच आठ साल थे पता है क्यों पहनी है क्योंकि लडिकियों को देखो मरा कर रहें बहलने से क्या क्या लडिकिया को कुछ नहीं नहीं बटाव क्या लडिकियों को अशु आगए आपको दीख ही नहीं आओगा देखे बिलकुल छोले कुल्चे वाला छोले बन गया है तो रोटिया में बना के आगई हूं अभी नीचे से और अभी लगी है भूग क्यूंकि हमने दुफैर में भी टिक्की सिफ एक खाई थी और कुछ भी नहीं तो अभी नहीं खाया दुफैर से अभी ब्रेक्फास्स नहीं लिया था अच्छा यह पगड़ो और दगो खामे के साथ चैस्ट खामे के साथ चैस्ट को अधर ब्रिंग कर रहे है मैं तुम करते है भी अज मैंने सच्छा पैक लगवा देता हूं कंचिभई शहां जूंती परूंगी नहीं गाइज मजाब कर रहा है ड्रेंक सेहत के लिए अची ही नहीं होती हम ऐसा कुछ करते भी नहीं है अभी हम बस खाना वग्यार आप खा लेते हैं और व्लॉग बहुत ज्यादा हो गया है शायद आज का लंबा और आज का व्लॉग में हैं एंड करती हूँ वीडियो को ल सब्सक्राइब करें आपका सब्सक्राइब करें आपका सब्सक्राइब करने में तो मिलते हैं कोई अच्छे से व्लॉग के साथ अगले और तिल दिन बाबा गाईज